गुड इवनिंग एवरीवन, मेरे भविष्य के VLDA डॉक्टर साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel VLDA campus पर। और बच्चों, आज VLDD Entrance Exam के एप्लीकेशन फॉर्म आ चुके हैं, ठीक है। अब हम डिस्कस करेंगे फुल डिटेल के साथ क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, एज क्या रहेगी, स्ट्रीम क्या रहेगी, नंबर ऑफ सीट्स क्या रहेगी, एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, सिलेबस क्या रहेगा, एग्ज़ाम डेट क्या होगी, प्राइवेट कॉलेज कौन कौन से हैं और फीस कितनी होगी। तो बच्चों, इन सारी बातों को जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लेना ताकि आप लोगों को हमारी हर एक वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मिल सके। इसके साथ साथ बच्चों को वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना भाई, ठीक है। तो आइए भी स्टार्ट करते हैं हमारी आज की इंफॉर्मेशन वाली क्लास। तो बच्चों, प्रोस्पेक्टस 2021-22 डिप्लोमा कोर्सेज VLDD और DVLT जो दो साल के ड्यूरेशन के कोर्स रहेंगे, ठीक है। हमें DVLT से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि ये नीट के एग्ज़ाम के ऊपर बेस्ड रहेगा, नीट के स्टूडेंट्स के लिए रहेगा, ठीक है। हम डिस्कस करेंगे VLDD के बारे में। तो बच्चों, VLDD क्या होता है? Veterinary and livestock development diploma, ये डिप्लोमा का नाम है। VLDA क्या बन जाता है बच्चों? यहाँ डिप्लोमा की जगह असिस्टेंट आ जाता है, ठीक है, कि वेटनरी लाइवस्टॉक डेवलपमेंट असिस्टेंट यानी पशुधन सहायक हिंदी में इसको बोल देते हैं, ठीक है। और ये जो कोर्स करवाता है अपने हरियाणा में, ये करवाता है institute of para veterinary science, Lala Lajpat Rai university of veterinary and animal science Hisar, ठीक है। ये स्टेबलाइज हुई थी एक्ट नंबर सेवन के अकॉर्डिंग, 2010 के एक्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। और इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है बच्चों वो है W W dot LUVAS dot education dot in. तो ऑफिशियल वेबसाइट भी यही है, सारा जो कॉपीराइट का क्लेम है वो भी इनको है, ठीक है। हम तो सिर्फ आपको बच्चों डिटेल दे रहे हैं इनके एप्लीकेशन फॉर्म की, ठीक है। और कहीं से कोई मिस्टेक हो जाती है तो भाई उसके लिए हम रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं। एक बार इसको प्रोस्पेक्टस को आप अच्छे से पढ़ लेना, प्रोस्पेक्टस आपको इस वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है। बाकी कोशिश हमारी यही रहेगी कि हम आपको सारी के सारी डिटेल बिल्कुल एग्जैक्ट दें। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहना भाई। डिटेल वैसे ये बातें बोलने की होती हैं, डिटेल एग्जैक्ट ही देंगे, टेंशन ना लेना। आ जाओ भाई अब नेक्स्ट बात पे। तो नेक्स्ट है बच्चों आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट। इंपॉर्टेंट डेट कौन सी रहने वाली है? तो सबसे पहले है बच्चों की एप्लीकेशन फॉर्म जो अवेलेबल हो गए हैं वो एक अक्टूबर से लेके 28 अक्टूबर तक भरे जाएंगे, ठीक है। और ये आप इस वेबसाइट पे जाके इनका प्रोस्पेक्टस चेक कर सकते हो, ठीक है ना। उसके बाद है भाई नेक्स्ट जो आपकी बात हम करेंगे भाई कौन कौन सी डेट कब कब तक है। तो बच्चों एप्लीकेशन फॉर्म बिना लेट फीस के भरे जाएंगे इक्कीस दस दो हज़ार 2021 तक, जैसा कि मैंने आपसे सुबह बात की थी उसी अकॉर्डिंग आए हैं। और लेट फीस के साथ यानी छह सौ रुपये की लेट फीस के साथ आपके फॉर्म भरे जाएंगे अट्ठाईस दस दो हज़ार इक्कीस तक, यानी एक वीक का टाइम मिलेगा बच्चों। बिना लेट फीस के आपको दिए गए हैं बीस दिन, इक्कीस दिन दिए गए हैं, सात दिन आप लोगों को दिए गए हैं लेट फीस के साथ, ठीक है। उसके साथ क्या है भाई कि जो एंट्रेंस एग्जाम होगा फॉर्म भरने के बाद वो कब होगा, अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को होगा, अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को होगा। और काउंसलिंग कब होगी उसके लिए आपको बाद में बताया जाएगा डेट भाई, ठीक है बच्चों। इतनी बात समझ आ गई है तो बहुत ही अच्छी बात है। अब चलते हैं आगे। फीस और जो दूसरे चार्ज होंगे have to be deposited by all eligible candidate at time of document checking, otherwise the seat will be declared vacant. कि जब आपका टेस्ट क्लियर हो जाएगा, फर्स्ट काउंसलिंग में आपका नाम आ जाएगा, उस टाइम जो कॉलेज की फीस है और जो चार्जेज हैं वो आपको डिपॉजिट करवाने पड़ेंगे। अगर आप डिपॉजिट नहीं करवा पाते डॉक्यूमेंट चेकिंग के दौरान तो वो सीट खाली घोषित कर दी जाएगी बच्चों, ठीक है। वीडियो में लास्ट तक बने रहना, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपके हर एक क्वेश्चन का जवाब मिलेगा। फिर भी आपका कोई क्वेश्चन रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना बच्चों, बिल्कुल अच्छे से जवाब दे देंगे, ठीक है, क्योंकि आपके बिना तो हम अधूरे हैं, आप हो तो हम पूरे हैं, ठीक है बच्चों। तो भाई एप्लीकेशन प्रोसेसिंग जो फीस है जो नॉन रिफंडेबल है फॉर वन डिप्लोमा कोर्स यानी VLDD के लिए, वो है दो हज़ार रुपये जनरल कैटेगरी के लिए, जो सर्विस में है उनके लिए, जीएनसीटी दिल्ली के लिए, एफएफईएसएम यानी पीडब्ल्यूडी और एसएसबी जेंट के जो रेजिडेंटेड है उनके लिए, कश्मीरी माइग्रेट्स के लिए, और ईडब्ल्यूएस वाले भी ध्यान से देख ले, दो हज़ार रुपये लगेंगे भाई, ठीक है, बिल्कुल कम नहीं करेगी यूनिवर्सिटी, दो हज़ार रुपये ही लगेंगे। और जो रिवासा और मैनेजमेंट कोटा सीट्स हैं एफिलिएटेड प्राइवेट कॉलेजेस की, उनके लिए भी फीस कितनी रहेगी, दो हज़ार पाँच सौ रुपये फीस उनके लिए रहेगी जो एससी हैं, डेप्राइड एससी हैं या बीसीए हैं, बीसीबी कैटेगरी से जो बिलोंग कर रहे हैं उनके लिए भाई, ठीक है। उसके बाद है बच्चों कि जो in addition the candidate shall have no bear to actual bank charges, bank charges आपको नहीं लगेंगे और टो, टोटली इतना ही चार्ज लगेगा भाई, ठीक है। और कैंडिडेट्स को ये भी कहा जाता है कि जो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है उस पर जरूर विजिट करते रहें लेटेस्ट इंक्वायरी के लिए, ठीक है बच्चों। उसके बाद है भाई ऑफिस के जो नंबर इन्होंने दिए हैं इन पे भी आप बात करके एडमिशन से रिलेटेड जो इंक्वायरी है वो आपका कोई भी क्वेश्चन है उसका जवाब आप ले सकते हो। और प्राइवेट कॉलेज से अगर आपको संपर्क करना है, ठीक है, तो उनकी लिस्ट भी नीचे इस प्रोस्पेक्टस में पेज नंबर ग्यारह पे दे रखी है, हर एक कॉलेज का नाम, एड्रेस और मोबाइल नंबर दे रखा है, ठीक है। और अगर आप ईमेल आईडी पे कुछ पूछना चाहते हो तो ये ईमेल आईडी इन्होंने प्रोवाइड की है भाई, इस पे आप अपने क्वेश्चन पूछ सकते हो। और वो बच्चे लास्ट तक मेरे साथ रहे जिनको ये भी जानना है कि फॉर्म भरते समय कौन कौन से कागजों की जरूरत पड़ेगी। बच्चों मैंने कहा है हर एक क्वेश्चन का जवाब मिलेगा, इसके सिवा कोई दूसरी क्लास देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस आप लास्ट तक बने रहो पूरी डिटेल के साथ, इतना विश्वास करके। आइए भैया अब नेक्स्ट जो बात हम कर रहे हैं बच्चों वो करेंगे भाई जो फीस जमा होगी आपकी काउंसलिंग के दौरान, ठीक है, registration fees for VLDD, application processing fees वो इस अकाउंट में जमा होगी हिसार, ठीक है, समझ गए मेरी बात। उसके बाद आइए भाई इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन यानी फॉर्म भरने के लिए कौन कौन सी इंस्ट्रक्शंस जरूरी रहेगी। तो बच्चों आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे वो सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन भरे जाएंगे, ठीक है। दूसरी बात इन्होंने कही है कि जो कैंडिडेट है वो इस प्रोस्पेक्टस को अच्छे से पढ़ ले और वेबसाइट को आ, डेली यानी रेगुलरली विजिट करे नई जो इंफॉर्मेशन है, अपडेट है उनके लिए, ठीक है। और जो एप्लीकेशन फॉर्म है बच्चों वो अच्छी तरह से कंप्लीट होना चाहिए और आपको ऑनलाइन ही सबमिट करवाना है लास्ट डेट से पहले रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट के साथ। अब डॉक्यूमेंट्स की क्या-क्या जरूरत पड़ेगी बताऊंगा, टेंशन ना लो, हर एक क्वेश्चन का जवाब दूंगा, बस आप वीडियो में लास्ट तक बने रहना, ठीक है। और no column of the application form should be left blank, application का कोई भी कॉलम खाली नहीं होना चाहिए, खाली रह गया तो यूनिवर्सिटी वाले फॉर्म रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है, ध्यान से फॉर्म भरवाना भाई। उसके बाद है भाई entire all entire specially category for reservation benefit की जिनको रिजर्वेशन का बेनिफिट चाहिए should be properly filled once application form is submitted, any change in category is not permissible. इन्होंने कहा एप्लीकेशन फॉर्म ध्यान से भरना भाई, किसी भी तरह का कोई भी चेंज आपको नहीं करने दिया जाएगा। और जो मोबाइल नंबर आप दे रहे हो वो बच्चों अपना देना, उसके ऊपर एक ओटीपी भी आएगा, ठीक है। ओटीपी आने के बाद आपकी एप्लीकेशन फॉर्म का स्टेटस यानी वो फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है उसका भी मैसेज आएगा, ठीक है। अगर आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हुआ है तो उसका भी आपको मैसेज आएगा। और उसके बाद आप इस फॉर्म को 22 तारीख से लेके 28 तारीख तक भर सकते हो 600 रुपए की लेट फीस के साथ। यानी अगर एक बार फॉर्म में गलती हुई, फॉर्म रिजेक्ट हो गया तो दोबारा आपको दूसरी बार 2600 रुपए देने पड़ेंगे। इसलिए कह रहा हूं फॉर्म को अच्छे से भरना और इस वीडियो को लास्ट तक देख लेना अगर एक्स्ट्रा पैसे लगाने से बचना है तो। अब देखिए नेक्स्ट जो बात कर रहे हैं बच्चों हम कि VLDD कैंडिडेट्स जिनके फॉर्म रिजेक्ट हो जाएंगे वो 21/10/2021 से 28/10/2021 तक दोबारा अपने फॉर्म भर सकते हैं लेट फीस के साथ, ठीक है, समझ आ गई बात भाई। और इस 28/10/2021 के बाद रीसबमिट और एप्लीकेशन फॉर्म को एडिट करने का कोई भी चांस आपको नहीं दिया जाएगा। और अब ये जो दसवां पॉइंट है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, जो BCA और बीसीबी के कैंडिडेट है ना, वो अपलोड करेंगे लेटेस्ट इनकम सर्टिफिकेट, यानी इनकम सर्टिफिकेट आय का प्रमाण पत्र उनको अपडेट करना होगा, ठीक है, अपलोड करना पड़ेगा। वो किस तारीख के बाद बना हुआ होना चाहिए, एक चार दो हज़ार इक्कीस के बाद। अगर इससे पहले का इनकम सर्टिफिकेट बना हुआ है बच्चों तो उसको अपडेट करवा लो, ठीक है। अगर अपडेट नहीं हुआ तो भाई दिक्कत आ जाएगी। The children of person having gross annual income up to छह लाख रुपए तक इनकम हो सकती है, ठीक है, रिजर्वेशन का जो एडमिशन, रिजर्वेशन में एडमिशन लेने के लिए, ठीक है भाई। सेक्शन बैकवर्ड जो क्लास है, बीसी क्लास है, उनकी earning above six lakh rupee shall be considered as creamy layer. अगर छह लाख से ऊपर हैं तो वो क्रीमी लेयर में आ जाएंगे, यानी उसको रिजर्वेशन का फायदा नहीं मिलेगा। तो बीसीए और बीसीबी में अगर किसी को फॉर्म अप्लाई करने हैं तो उनका इनकम सर्टिफिकेट लेटेस्ट होना चाहिए, एक चार दो हज़ार इक्कीस के बाद का होना चाहिए और छह लाख रुपए से कम का होना चाहिए। समझ गए बात भाई। उसके बाद है ईडब्ल्यूएस जो कैटेगरी है भाई, उनको भी अपना जो इनकम सर्टिफिकेट अपलोड करना है वो भी एक चार दो हज़ार इक्कीस के बाद का होना चाहिए। एससी और डीएससी जो कैंडिडेट हैं, एससी वाले जो कैंडिडेट हैं वो अपलोड करेंगे कैटेगरी सर्टिफिकेट, ठीक है। सिमिलरली जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, फिजी कैंडिडेट है, वो भी अपना जो सर्टिफिकेट है सिविल सर्जन के द्वारा जो इशू होता है उसको अपलोड करेंगे। और जो सारे के सारे जो सर्टिफिकेट्स है बच्चों, ये आपको काउंसलिंग के दौरान लेके जाने पड़ेंगे। अगर आप काउंसलिंग के दौरान नहीं लेके जाते तो ये फॉर्म आपका कैंसिल माना जाएगा। उसके बाद आइए भाई नेक्स्ट बात पे कि at the time of document checking, ये बात तो मैंने आपको बता ही दी कि डॉक्यूमेंट चेकिंग के दौरान सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं। Coloured photostat document will not be accepted, यानी ब्लैक एंड व्हाइट फोटोकॉपी होनी चाहिए, कलर्ड नहीं होनी चाहिए। दो सेट होने चाहिए self attested photocopies of original document के, यानी जो आपके क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट है, रेजिडेंस यानी डोमोसाइल है, इनकम सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट है, इन सब की दो दो कॉपी लेके जानी है, फोटो कॉपी जिन पे खुद के साइन किए हुए हो, काउंसलिंग के दौरान लेके जानी है। जब पेपर हो जाएगा आप काउंसलिंग करवाओगे उस दौरान। और दो फोटो लेके जानी है, टू बाय टू साइज होना चाहिए, कलर्ड फोटोग्राफ होना चाहिए, एक आठ दो हज़ार इक्कीस के बाद लिया हुआ होना चाहिए, जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में लगाया है वही। और बच्चों इसका बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए, बैकग्राउंड क्या होना चाहिए, वाइट होना चाहिए, उसके ऊपर बाकायदा आपका नाम और डेट लिखी होनी चाहिए जिस डेट को फोटो ली गई है। ध्यान रख लेना, फोटो नहीं होनी चाहिए, नई फोटो खिंचवा लेना भाई, बीस तीस रुपए में कुछ नहीं जाता, ठीक है। और एक आठ दो हज़ार इक्कीस के बाद की डेट उनके ऊपर मेंशन होनी चाहिए आपके नाम के साथ, ठीक है भाई, समझ गई बात।
ठीक है जी। उसके बाद आइए नेक्स्ट चीज़ पे, ये आपके काम की बातें नहीं है, अब ये बाद की बातें बाद में करेंगे, ठीक है। ये सारी बातें जो मैं छोड़ रहा हूँ, स्किप कर रहा हूँ, बाद की है भाई। और जो आपका रिजल्ट आएगा भाई उसकी डेट है इनकी वेबसाइट पे एंट्रेंस एग्जाम के बाद आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। Last date for submission of photocopy of online application and other documents through proper channel by Seema Sashastra Bal और ऑल जो सर्विस कैंडिडेट है उनके लिए लास्ट डेट रहेगी दस बारह दो हज़ार इक्कीस। दस बारह दो हज़ार इक्कीस एस एस बी वालों के लिए रहेगी भाई, जो सर्विस में उनके लिए रहेगी, नॉन सर्विस वालों का इससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। उसके बाद आइए भाई काउंसलिंग एंड अदर, ये बाद की बातें हैं यार, ठीक है, बाद में बाद में करेंगे, आप अब नहीं करते ये फालतू की बातें। और नोट हैं ये नोट, हाँ ये नोट थोड़ा सा देखते हो तो देख लो भाई, चलो यार इसको भी आगे देख लेते हैं। फीस वाला आइए, फीस वाला है, फीस वाला है, फीस वाला बताएं ना बताएं, बाद में बता देंगे इकट्ठा, रुको वेट करो आप थोड़ा सा, सारी बातें बताऊंगा, टेंशन ना लो। हाँ अब कई बार बच्चे पूछते हैं कि सर उम्र क्या रहेगी, एज क्या रहेगी, कौन सा बच्चा अप्लाई कर सकता है। ध्यान से देख लो आंखें खोल के, फिर मत कहना बताया नहीं। जो एससी के कैंडिडेट हैं, डीएससी यानी डेप्राइड शेड्यूल कास्ट वाले हैं, बीसीए वाले हैं, बीसीबी वाले हैं, उनका जन्म इकतीस बारह उन्नीस सौ चौरानवे से इकतीस बारह दो हजार चार तक का है तो वो एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। इकतीस बारह दो हजार चार के बाद का है तो नहीं भर सकते। इकतीस बारह उन्नीस सौ चौरानवे से पहले का है तो भी एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भर सकते। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनके बीच की है तो आप एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो, यानी इकतीस बारह उन्नीस सौ चौरानवे से इकतीस बारह दो हजार चार तक। और जो जनरल कैटेगरी वाले हैं, ईडब्ल्यूएस वाले रह गए, यानी बाकी जो सारे रह गए, उनके लिए रहेगी इकतीस बारह उन्नीस सौ निन्यानवे से लेके इकतीस बारह दो हजार चार तक। इसके बाद के कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते। इकतीस बारह उन्नीस सौ निन्यानवे या इसके बाद की हो, पहले की नहीं होनी चाहिए। इकतीस बारह दो हजार चार हो या इससे पहले की हो, बाद की नहीं होनी चाहिए। इस डेट के बीच में जिसकी डीओबी आती है वो भर सकते हैं, ठीक है, या ये आती है तो भी भर सकते हैं। और जो सर्विस कैंडिडेट्स हैं सारे के सारे कैटेगरीज के, इसमें एस सी बी सी नहीं है, सभी कैटेगरीज के, उनकी मैक्सिमम एज लिमिट रहेगी पचास साल, और वो होनी चाहिए इकतीस बारह दो हजार इक्कीस तक, ठीक है। उसके बाद है भाई नेक्स्ट जो बात हम करेंगे, जो डीवीएलटी और वीएलडीडी हैं इनके लिए अलग अलग फॉर्म भरने पड़ेंगे भी, एक फॉर्म से काम नहीं चलेगा। डीवीएलटी का जो एडमिशन होगा वो नीट की जो मेरिट लिस्ट आएगी उसके बेस पे होगा। ये रहे जी आपके प्राइवेट कॉलेज के नंबर और नाम, ठीक है, जिनको प्राइवेट में एडमिशन लेना है वो इनसे कॉन्टेक्ट कर लेना भाई, और स्क्रीनशॉट ले लो इनका, ठीक है। और भी हैं, इतने नहीं है, और भी हैं, टेंशन क्यों लेते हो, ये लो बहुत सारे हैं, स्क्रीनशॉट लेना है जिनको ले लो भाई।
ठीक है, ये लो जी तेरह कॉलेज। अब आओ आगे, rule regulation governing admission to diploma, तो ये बातें तो मैं कर भी चुका हूँ, ठीक है। क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। अब मेन चीज़ ये रह गई भाई, नंबरों वाला सिस्टम रह गया, किसके कितने नंबर होने चाहिए, कौन सी स्ट्रीम होनी चाहिए। आंख खोल के देख लो, कान खोल के सुन लो कि जिन बच्चों ने प्लस टू पास कर रखी है एनी स्ट्रीम से, किसी भी स्ट्रीम से, बस वो पास होना चाहिए, ठीक है। तैतीस परसेंट उसके नंबर होने चाहिए, ठीक है बच्चों, पास होना जरूरी है, किसी भी स्ट्रीम से हो, आर्ट से हो, कॉमर्स से हो, मेडिकल से हो, नॉन मेडिकल से हो, ठीक है, उनके वो इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बस पास होना चाहिए। पर एक कंडीशन लगा दी कि उनके दसवीं क्लास में साठ परसेंट नंबर होने चाहिए जनरल वालों के, ठीक है। इसके साथ साथ जो बीसी वाले हैं, ईडब्ल्यूएस वाले हैं, ठीक है, या इन सर्विस है, ठीक है, उन सब के लिए साठ परसेंट है। एससी और डीएससी कैटेगरी के लिए, उनके लिए डीएससी है डेप्राइड शेड्यूल कास्ट, लास्ट में आएगी, बताऊंगा कौन कौन सी है, ठीक है ना, उनके लिए सिर्फ और सिर्फ तीन परसेंट की छूट दी गई है। सत्तावन परसेंट नंबर दसवीं में होने चाहिए, सत्तावन परसेंट नंबर दसवीं में होने चाहिए, समझ गए भाई। मैनेजमेंट कोटा सीट्स है, हरियाणा डोमोसाइल वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी सेम रिलैक्सेशन मिलेगा भाई, ठीक है ना, स्टेट कोटा में भी और मैनेजमेंट कोटा में भी ये क्राइटेरिया रहेगा, ध्यान रख लेना इस चीज का। दोबारा बता देता हूं, प्लस टू पास होना चाहिए और टेंथ में साठ परसेंट नंबर होने चाहिए। एससी और डीएससी वालों के दसवीं में सत्तावन परसेंट नंबर होने चाहिए। बाकी सारी जितनी भी आ गई ईडब्ल्यूएस, एससी और ईडब्ल्यूएस, बीसीए, बीसीबी, ठीक है, पीडब्ल्यूडी, सारी के सारी ये साठ परसेंट नंबर टेंथ में होने चाहिए मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद आ जाओ, नेक्स्ट बात करते हैं आप अपनी इंपॉर्टेंट वाली, सारी बातें बताऊंगा, टेंशन ना लो आज, ठीक है। आज के अगर क्लास आपने ढंग से देख लेना, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आएगी भाई, ठीक है। सारी बात मैं आपको अच्छे से ये बातें मैं बता चुका हूं आपको, ठीक है, इसीलिए मैं आगे जा रहा हूं भी, छोड़ रहा हूं इन चीज़ों को। और जो इनवैलिड बोर्ड्स है भाई वो आपको छोड़ने हैं। अब यहाँ ध्यान से पढ़ो इस चीज़ को, ये कहते हैं coloured photograph of size two into two taken on एक आठ दो हज़ार इक्कीस, एक आठ दो हज़ार इक्कीस को या इसके बाद का जो फोटो आपने ले रखा है वो एप्लीकेशन फॉर्म में आपके नाम के साथ और जिस डेट को फोटो लिया गया उस डेट के साथ आपको अप्लाई करना है, जिसमें अस्सी परसेंट फेस कवरेज होनी चाहिए, फुल क्लियरिटी होनी चाहिए, ईयर्स क्लियरली विजिबल होने चाहिए और बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए। बैकग्राउंड क्या होना चाहिए? वाइट होना चाहिए। और फोटोग्राफ जब आप खिंचवा रहे हो तो कोई भी टोपी सिर पे नहीं लगानी, चश्मा नहीं लगाना, हीरो नहीं बनना, फॉर्म भरने है, डॉक्टर बनना है भाई, ठीक है। और स्पेक्स हैं जिनके चश्मा नंबर वाला लगा हुआ है उनके चश्मा अलाउड है, ठीक है, जो रेगुलरली यूज करते हैं, जो डेली यूज करते हैं, उनको चश्मा लगा के फोटो खींच सकते, खिंचवा सकते हैं भाई। और अब जो इंपॉर्टेंट बात है ना, ध्यान से सुन लो, जो पोलरॉइड और कंप्यूटर और मोबाइल जनरेटेड फोटो है वो एक्सेप्ट नहीं होगी। जिन फोटोज पे आप डेट मोबाइल से लिखोगे, कंप्यूटर से लिखवाओगे, वो एक्सेप्ट नहीं होगी। फोटो आपको नहीं खिंचवानी पड़ेगी, अपलोड करनी पड़ेगी। ऐसा कर दिया तो फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आ जाओ नेक्स्ट पे भाई, ये बात तो मैंने आपको अच्छे से बता दी, दो बाय दो की फोटो होनी चाहिए, एक आठ दो हज़ार इक्कीस के बाद की फोटो होनी चाहिए, ठीक है। और candidate are advise to keep छः से आठ पासपोर्ट साइज ऐसी फोटो बनवा लेना भाई, जो आप अपलोड करोगे उस तरह की छः से आठ फोटो बनवा लेना। और एडमिट कार्ड डाउनलोड कैंडिडेट करेगा ना यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से, तो डाउनलोड करने के बाद उसके ऊपर एक फ़ोटो लगवानी है चार बाई छः की, और वो भी इसी तरह की होनी चाहिए। जिस डेट को, जिस जो डेट आपकी दो बाई दो वाली फ़ोटो पे है ना, वही चार बाई छः वाली फ़ोटो पे होनी चाहिए। और ये फ़ोटो बनवा लेना भाई, ज़रूरत पड़ेगी इसकी, एडमिट कार्ड पे लगानी पड़ेगी, ठीक है, समझ गए। और ये अपलोड भी होगी उस टाइम जिस टाइम फॉर्म भरोगे, ध्यान रख लेना मेरी बात, ठीक है जी। इतनी बात अगर समझ आ गई है तो चलते हैं आगे भाई। एंट्रेंस टेस्ट की बात करते हैं वीएलडीडी के लिए, तो ये कहता है all VLDD applicant including in service candidate, in service candidate और वीएलडीडी एप्लीकेंट हैं उनके लिए क्या होगा, एग्जाम होगा, ठीक है। डेट वैसे तो इन्होंने दे दी है, कोई चेंज होगा तो ये बता देंगे भाई। और एसएसबी के जो है एम्प्लॉइज हैं सीमा सशस्त्र बल के, उनका एग्जाम नहीं होगा, उनके लिए बाद में बताया जाएगा भाई। एसएसबी कैंडिडेट ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Checking at the time admission counselling pay processing fees, ये अदर इन सर्विस वालों के लिए है भाई, एसएसबी वालों के लिए बातचीत है, ठीक है। तो इन चीज़ों को यार आप ध्यान से पढ़ लेना, मेरे काम की चीज़ नहीं है, जो ज़्यादातर मोस्टली कॉमन कैंडिडेट्स के काम की बातें हैं वही बता रहा हूँ, फालतू टाइम में वेस्ट नहीं कर रहा आप लोगों का, ठीक है। एप्लीकेंट्स है भाई जिन्होंने ट्वेल्थ पास कर रखी है, जिनका रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है या जो एपियर हैं, ठीक है, ऐसे कैंडिडेट्स भी एडमिशन में मेरिट बेस पे इनका एडमिशन होगा, जो आपके मार्क्स आएंगे उसके बेस पे होगा। पर जिस टाइम आपकी काउंसलिंग होगी उस टाइम आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने पड़ेंगे, दिखाने पड़ेंगे फोटोकॉपी के साथ। रिजल्ट आया तो रिजल्ट की फोटोकॉपी नहीं चलेगी, डीएमसी लेके जानी पड़ेगी उस टाइम, ठीक है। उसके बाद आओ भाई, ये तो बाद की बातें हैं यार, टेंशन ना लो, आगे चलो। पैटर्न क्या रहेगा भाई एंट्रेंस टेस्ट का, सौ क्वेश्चन आएंगे मेरे साथियों, सौ ही नंबर का होगा। सत्तर साइंस के क्वेश्चन आएंगे, तीस मैथ के क्वेश्चन आएंगे, और साइंस के सत्तर क्वेश्चन आएंगे, उसमें बायोलॉजी के चालीस होंगे, तीस फिजिक्स और केमिस्ट्री के होंगे, मैथमेटिक्स के तीस क्वेश्चन होंगे। चैप्टर कौन कौन सा आएगा इसके लिए भाई आप लोग हमारी जो VLDA information के नाम से प्लेलिस्ट है वो चेक कर लेना। साइंस के चैप्टर वाइज मैंने बता रखे हैं कहाँ से कितने नंबर का काम आएगा, मैथ का भी बता रखा है, तो ध्यान से देख लेना भाई, ठीक है। और ये जो टेस्ट है, the syllabus of VLDD entrance test will be of matric standard of board school education Haryana और सीबीएसई न्यू दिल्ली की जो 100 क्वेश्चन आएंगे वो 10वीं बेस पे साइंस और मैथ के आएंगे भाई, ठीक है। ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है इन चीज़ों के लिए, तो अच्छे से अपनी प्रिपरेशन आप लोग कर सकते हो, ठीक है जी। इतनी बात समझ आ गई तो अब चलिए आगे। हाँ, अब बच्चे पूछते हैं सर पेपर में कितना टाइम मिलेगा, तो ड्यूरेशन होगा भी एंट्रेंस टाइम में 2 घंटे 15 मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा। 30 मिनट है भाई वो पेपर की जो फॉर्मेलिटीज़ है वो पूरी करने में यूज करेंगे और आपको पेपर करने के लिए 1 घंटा 45 मिनट दिया जाएगा, ठीक है। 1 घंटा 45 मिनट आपको 100 क्वेश्चन सोल्व करने के लिए दिए जाएंगे, यानी 105 मिनट आपको दिए जाएंगे, 100 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। Timing of entrance test reporting time will be notified on university website on COVID nineteen guideline will be followed strictly. ये ध्यान से सुन लो, ठीक है। इन्होंने क्या कहा है भाई, आपकी जो एंट्रेंस टेस्ट का टाइम है, रिपोर्टिंग टाइम है, वो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे दे दिया जाएगा। जब आप एंट्रेंस देने आते हो तो कोविड नाइनटीन नाइनटीन की जो गाइडलाइंस है, कोरोना की जो गाइडलाइंस है, उनको फॉलो करना पड़ेगा। यानी कहने का मतलब मास्क लगाना पड़ेगा, सैनिटाइजर लेके जाना पड़ेगा, ठीक है। ये सारे काम आपको करने पड़ेंगे। अब कुछ बच्चे पूछते हैं सर पेपर हिंदी में आया आएगा या इंग्लिश में आएगा, तो बच्चों पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आएगा, किसी तरह की कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, तुक्के मार सकते हो, ठीक है। तो एडमिट कार्ड है भाई वो कैंडिडेट यूनिवर्सिटी वेबसाइट से डाउनलोड करेगा, चार बाई छः की उस पर कलर्ड फोटो लगानी है, डेट और नाम के साथ होनी चाहिए और 1/8/2021 के बाद की होनी चाहिए, ठीक है। समझ गए मेरी बात भाई। ये सारा सेंटर पे लेके जाना आप लोगों को। उसके बाद है भाई कुछ बच्चे कहते हैं सर वैक्सीन के बारे में, तो भाई वैक्सीन के बारे में कंपल्शन नहीं है, लगवा लिए तो भी बेटर है, ठीक है, ना लगवाइए तो लगवा लेना यार, वैक्सीन से कुछ नहीं बिगड़ता आप लोगों का, ठीक है। समझ गए ना मेरी बात, ना लगवाओ तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, पेपर आप दे सकते हो भाई। Entry to the test centre will not be allowed without a valid website generated, यानी एडमिट कार्ड के बिना आप लोगों को एंट्री नहीं दे, दी जाएगी जब आप पेपर देने जाओगे, ठीक है। और सारी की सारी जो इंस्ट्रक्शंस है एडमिट कार्ड पे होगी उनको फॉलो करना है। ब्लूटूथ, कैलकुलेटर, मोबाइल फ़ोन वगैरह वगैरह कुछ आपको नहीं लेके जाने दिया जाएगा। ओएमआर सीट पे ही आपको सारा काम करना है, ठीक है। ध्यान रख लेना भी, ये सारी बातें बाद की और बाद में करेंगे, ठीक है। इनमें कोई बताने वाली बात आप लोगों के लिए नहीं है। हाँ, एक चीज ध्यान से पढ़ो भाई, ये जो पॉइंट बता रहा हूं ये इंपॉर्टेंट है। Every candidate will be required to put his or thumb impression on the attendance sheet during the VLDD VLD date 2021, ठीक है। Thumb impression will be not match, अगर फल थंब इंप्रेशन नहीं मिलेगा तो दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि रजिस्ट्रेशन के टाइम आपसे थंब लगवाएंगे, अंगूठा लगवाएंगे, ध्यान रख लेना, वो अंगूठा अच्छे से लगा देना, और याद रखना कौन सा लगाया है वही आपको यूनिवर्सिटी में जाके लगाना है, ठीक है। उसके बाद अभी पैटर्न बता चुका हूं वैसे तो मैं आपको, ये भी ये सारी बातें मैंने आपको अच्छे से बता दी है, ठीक है बच्चों, तो दिक्कत नहीं आनी चाहिए भाई, कोई किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आप लोगों को मेरे हिसाब से तो नहीं आनी चाहिए। अब आ जाओ, पूछते हैं बच्चे बारी बारी कहते हैं सर सीट कितनी है, तो भाई सीट VLDD के लिए 820 प्लस 23 यानी 843 सीट है टोटल। टोटल सीट कितनी, 843 सीट है। 70 सीट आपकी VLDD की हरियाणा रेजिडेंस के लिए रहेगी, ठीक है। और ये जो 70 सीट है बच्चों जनरल कैंडिडेट्स वगैरह वगैरह सबके लिए है। इन सर्विस में जो कैंडिडेट है AH और डी डिपार्टमेंट में यानी यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट के लिए 6 सीट रहेगी। कश्मीरी वाई ग्रेड्स वगैरह वगैरह जो है उनके लिए 3 सीट रहेगी। जम्मू कश्मीर के रेजिडेंट के लिए 3 सीट रहेगी। GNCT के लिए 4 रहेगी। लुआस में जो सर्विस कर रहे हैं उनके लिए 2 सीट रहेगी। SSB वालों के लिए 4 रहेगी। रिवासा महेंद्रगढ़ के लिए 1 सीट रहेगी, ठीक है। तो लड़ाई इन 70 सीटों की है भाई, जम के गोडी लगा दो, पढ़ना स्टार्ट कर दो, एडमिशन लेना है तो। ये नहीं है तुक्के मार के हो जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, भाई किसी के भरोसे मत रहना, बुक उठा के पढ़ लेना, ठीक है। और VLDA campus पे प्रैक्टिस सेट की सीरीज चल रही है, वो ज़रूर ज्वाइन कर लेना। अब आ जाओ आगे, नेक्स्ट पे जो बात करनी है यार, ये अपने काम की बात नहीं है, ठीक है, ये बाहर वालों की बात है, इनको हम नहीं इंक्लूड कर रहे। हाँ तो सीट है भाई शेड्यूल कास्ट के लिए जो 70 सीट में से 14 सीट रहेगी, ध्यान रख लेना, ठीक है। और BCA के लिए 11 सीट रहेगी, BCB के लिए 7 सीट रहेगी। उसके बाद है नेक्स्ट जो बात कर रहे हैं पर्सन जिसको डिसेबल है भाई, ठीक है, उसके लिए 2 सीट रहेगी। और इकोनॉमिकली जो वीकर सेक्शन है उसके लिए कितनी सीट रहेगी, 3 सीट रहेगी। जनरल के लिए 32 रहेगी, एक्स सर्विसमैन के लिए 1 रहेगी, यानी टोटल 36 सीट जनरल वालों के लिए रहेगी, ठीक है भाई। समझ आ गई मेरी बात मेरे साथियों। उसके बाद एफिलिएटेड जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं उनकी जो 50% सीट है वो स्टेट कोटा में के थ्रू भरी जाएगी। तो स्टेट कोटा में भाई पैंतालीस सीट बहु अकबरपुर की है और दूसरे प्राइवेट कॉलेजेस है 30 सीट उनकी है, ठीक है। SDCS की सीट भी कितनी है, 30 है, ध्यान रख लेना ये भी, ठीक है। यहाँ क्या होगा, यहाँ ऐसे सारा आपको दे रखा है, SC वालों के लिए 9 6 6, ब्लो BC वालों के लिए 7 4 4, ये कॉलेज वाइज है यार, कॉलेज आप देख लेना यार, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट है भाई, नेक्स्ट जो बात हम कर रहे हैं जनरल वालों इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए सीट रहेगी 2, जनरल वालों के लिए 22, टोटल सीट रहेगी 24, ठीक है। इसी तरह से 17 और 17, 17 17 सीट दूसरे कॉलेजेज में है जो आपको बताए हैं ऊपर भाई। ये सारी बातें समझ लिए तो बहुत अच्छी बात है भाई। अब डेप्राइड जो शेड्यूल कास्ट है वो मैं आपको आगे बताऊंगा कौन कौन सी है।
ठीक है ना। ये रिजर्वेशन वाला क्राइटेरिया था और कुछ नहीं है इसमें, लंबी चौड़ी कहानी नहीं है मेरे भाई, ठीक है, दिक्कत नहीं लेनी। और ये उनके लिए है भाई जो एसएसबी वाले हैं, ठीक है, सर्विसमैन है उनके लिए अभी ये ये सीटें, ये ये चीज़ें आपके पास होगी तो ये कंडीशंस वाले वेरीफाई किए जाएंगे, प्रेफरेंस दी जाएगी। एक्स सर्विसमैन का वार्ड है वो सबसे लास्ट में है भाई, ठीक है, आप लोगों को बेनिफिट मिलेगा एक्स सर्विसमैन को भी। ये चीज़ें पढ़ लेना भाई एक्स सर्विसमैन वाले, कुछ समझ ना आए तो कमेंट कर देना, बता दूंगा, ठीक है। डिसेबिलिटी वाले भी ये लाइन पढ़ लेना भाई, जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है, किसी तरह से दिव्यांग है जो, ठीक है, वो इन चीज़ों को अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है, क्योंकि इनका जो मेडिकल होगा वो यूनिवर्सिटी ही करवाएगी और उसी को वैलिड मानेगी, ठीक है। और जो applicant should not suffer from following, और जो एप्लीकेंट्स है भाई उनको इस तरह की जो ये ऑप्शन दे रखी है ना, ये पढ़ लो अच्छे से, इस तरह की कोई डिसेबिलिटी नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना, इस तरह की डिसेबिलिटी नहीं होनी चाहिए। अब एनुअल जो फीस स्ट्रक्चर है भाई वो देख लो आप लोग। वेटनरी लाइव स्टॉक डेवलपमेंट डिप्लोमा के लिए ओपन कोटा में साठ हज़ार रुपये लगेंगे, मैनेजमेंट कोटा में एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये लगेंगे। ये हरियाणा गवर्नमेंट ने फिक्स किए हैं, ठीक है। जो बारी बारी पूछते हैं सर फीस कितनी रहेगी, तो इतनी रहेगी भाई, ठीक है। उसके बाद है लुआस है भाई, लुआस में फीस लगेगी इकतीस हज़ार आठ सौ सत्तर रुपये, गर्ल्स के लिए लगेंगे चौबीस हज़ार आठ सौ सत्तर रुपये। और जो जीएनसीटी का लुआस का सेंटर है इकहत्तर हज़ार रुपये लगेंगे, और आईपीसी लुआस एसएसबी वालों के तैंतीस हज़ार आठ सौ सत्तर रुपये लगेंगे। अकाउंट नंबर मैंने आपको ऊपर दिखाए ही थे, ठीक है ना, तो उसी तरह से भाई देख लेना आप लोग दोबारा। और इसके बाद प्राइवेट कॉलेजेस की फ़ीस की बात आती है तो बच्चों मेडिकल एग्जामिनेशन, यानी ध्यान से पढ़ो कि जो डॉक्यूमेंट चेकिंग के दौरान पिचहत्तर हज़ार रुपये स्टेट कोटा वालों को जमा कराने पड़ेंगे, ठीक है, और जो एक लाख चालीस हज़ार रुपये वो मैनेजमेंट कोटा वालों को जमा करवाने पड़ेंगे। ये एनुअल फीस है भाई, ध्यान रख लेना, ठीक है। स्टेट कोटा के लिए पचहत्तर हज़ार, मैनेजमेंट कोटा के लिए एक लाख चालीस हज़ार रुपये यूनिवर्सिटी ने फीस बताई है प्राइवेट कॉलेजेस की, ठीक है। ध्यान से भाई इस चीज़ को समझ लेना अच्छे से, दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ये यूनिवर्सिटी फीस लेगी आप लोगों से। हाँ, अब आ जाओ फोटोग्राफ कैसा होना चाहिए। फोटोग्राफ मैंने बता दिया, ठीक है। अब जब अपलोड करोगे तो 10 से 200 के बी तक का होना चाहिए, जेपी और जेपीजी में होना चाहिए। साइन होना चाहिए 4 से 30 के बी में, जेपी और जेपीजी में होना चाहिए। पोस्ट कार्ड साइज, जो पोस्ट कार्ड की जो फोटो बताई थी चार बाई छः की, वो 50 से 300 के बी की होनी चाहिए और इस फॉर्मेट में होनी चाहिए। लेफ्ट थंब इंप्रेशन, खब्बे हाथ का थंब इंप्रेशन लगेगा भाई, 10 से 50 के बी होना चाहिए, ठीक है। और टेंथ की डीएमसी लगेगी, प्लस टू की डीएमसी लगेगी, कैटेगरी सर्टिफिकेट लगेगा, डोमोसाइल लगेगा, इनकम सर्टिफिकेट लगेगा, जिनका साइज इतना होना चाहिए, ठीक है। डॉक्यूमेंट और दोबारा बता दूंगा, टेंशन ना लो, लिख लेना। फोटो इससे ऐसी होनी चाहिए भाई, नाम लिखा होना चाहिए, नीचे डेट होनी चाहिए, फेस साफ दिखना चाहिए, ठीक है। ये बात अच्छे से समझ लेना।
ठीक है, दोबारा बता दूं, फोटो 80% फेस दिखना चाहिए फोटो में, ये फॉर्मेट होना चाहिए। 1/8/2021 के बाद की डेट फोटो के ऊपर विद नेम मेंशन होनी चाहिए। गॉगल नहीं लगाने, स्टाइल नहीं मारने, ठीक है। जिनके नंबर वाला चश्मा लगाए वो चश्मा लगा लेना भाई, ठीक है, नहीं तो दिक्कत आएगी, आगे चश्मा उतारना पड़ेगा जब एंट्री होएगी, ध्यान रख लेना इस बात की। Along with the photo, candidate are also required to attach a second image of signature, right hand index finger impression, right hand index finger, ठीक है, यानी जो राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर है वो आप लोग क्या करोगे बच्चों, उसकी स्कैंड इमेज सिग्नेचर के साथ लगाओगे, ठीक है। और जो एसेंशियल स्पेसिफिकेशन है वो अब डिस्कस करेंगे बच्चों नीचे, सिग्नेचर ऐसा होना चाहिए, ठीक है। और इसके साथ साथ ये सिग्नेचर की डिटेल है भाई सारी देख लो अच्छे से। सिग्नेचर साफ दिखना चाहिए, रनिंग एंड में होना चाहिए, कैपिटल लेटर में नहीं होना चाहिए। पोस्ट कार्ड वाली फोटो को, फोटो का साइज होना चाहिए 4 इंच गुणा में 6 इंच, ठीक है। और वाइट होना चाहिए बैकग्राउंड, बैकग्राउंड क्या होना चाहिए, वाइट होना चाहिए, ठीक है। उसके साथ जब ये आप फोटो यूनिवर्सिटी में लेके जाओगे ना, तो उसके पीछे नेम लिखना, एप्लीकेशन फॉर्म नंबर लिखना और रोल नंबर लिखना, ठीक है। फिर एडमिट कार्ड पे चिपकानी और एक साथ लेके जानी है, ध्यान रख लेना, दो फोटो बनवा लेना भाई, ठीक है। और पासपोर्ट साइज जो फोटो है वो 6 से 8 बनवानी है, उन पे भी सेम काम करना है आप लोगों को। बैक साइड लिखना है जो चीज़ें मैंने बताई है, फ्रंट साइड में आपका नाम होगा और क्या होगा, जिस डेट को फोटो ली गई है वो होगा, ठीक है जी। समझ गए मेरी बात? इतनी बात समझ गए हो तो बहुत ही अच्छी बात है, बहुत बढ़िया बात है भाई, बहुत बढ़िया। अब आ जाओ डॉक्यूमेंट पे, जो आपका डॉक्यूमेंट हो रही थी, कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी सर, तो देख लो भाई। मैट्रिक का सर्टिफिकेट होना चाहिए जिसपे डेट ऑफ बर्थ और फादर नेम हो। प्लस टू का सर्टिफिकेट यानी डीएमसी आपको अपलोड करनी है, बीएससी कर रखी है तो वो भी कर सकते हो भाई। एससी और डीएससी का सर्टिफिकेट, जो एससी वाले और डीएससी वाले हैं वो अप्लाई करेंगे, जनरल वालों को, बीसी वालों को इनकी ज़रूरत नहीं है। बीसी वाले इनकम सर्टिफिकेट जो 1/4/2021 के बाद बना हो, बीसीबी वाले भी इनकम सर्टिफिकेट अप्लाई करेंगे। और इसके साथ साथ इनका जो कास्ट सर्टिफिकेट है, डोमोसाइल है, वो सभी को करना है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस वालों को भी सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी भाई, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है जो 1/4/2021 के बाद बना होना चाहिए और प्रोस्पेक्टस में एनेक्सचर 6 में दिया हुआ है, उस फॉर्मेट में करवाना है, ठीक है। और ये नीट वाली हमें ज़रूरत नहीं है, ये डीवीएलटी वालों को ज़रूरत है। पीडब्ल्यूडी का सर्टिफिकेट दे रखा है प्रोस्पेक्टस में, ठीक है, वो उस हिसाब से बनवाना है। और हरियाणा रेजिडेंस सर्टिफिकेट सबको ज़रूरत पड़ेगी। और अगर किसी तरह का रिजर्वेशन का आप फ़ायदा ले रहे हो तो वो भी होना चाहिए। और परिवार पहचान पत्र की ज़रूरत पड़ेगी। जनरल वाले सुन लो क्या क्या लेके जाना है, मैट्रिक सर्टिफिकेट लेके जाना है, टेंथ की डीएमसी या नहीं, प्लस टू की डीएमसी, बीएससी बीए कर रखी है तो वो ले जाना साथ में। इसके साथ साथ आपको हरियाणा डोमोसाइल लेके जाना है और परिवार पहचान पत्र लेके जाना है। जो शेड्यूल कास्ट वाले हैं वो सुन लो, इनकम सर्टिफिकेट लेके जाएंगे, कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाएंगे, डोमोसाइल लेके जाएंगे, परिवार पहचान पत्र लेके जाएंगे, ठीक है, फैमिली आईडी लेके जाएंगे या नहीं। इसके साथ साथ हरियाणा रेजिडेंट सर्टिफिकेट लेके जाएंगे। और क्या चाहिए, टेंथ की डीएमसी, प्लस टू की डीएमसी, बीए कर रखी है तो वो डीएमसी लेके जाओगे भाई। इतनी बात समझ आ गई हो तो आगे चलो, ठीक है। और ये भाई वो दे रखे हैं इन्होंने परफॉर्मा जो बता रहे थे एनेक्सचर वाले। अब डेप्राइड शेड्यूल कास्ट कौन कौन सी है भाई, ये होगी, ध्यान से पढ़ लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना अगर आप हो तो। ये डेप्राइड कास्ट में यूनिवर्सिटी काउंट करती है भाई, ठीक है, समझ गए मेरी बात, ठीक है। ये देख लो भाई आगे छत्तीस तरह की है ये, स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लेना इसको। हाँ, तो ये सारी डिटेल थी भाई VLDD के बारे में। और फिर भी अगर आप लोगों का बच्चों किसी तरह का कोई क्वेश्चन रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना भाई, वो बात भी आपको बता दूंगा, ठीक है। वीडियो को लाइक करके शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और इसके साथ साथ आप लोगों को अगर VLDD Entrance Exam की तैयारी करनी है तो VLDA CAMPUS तैयारी करवा रहा है भाई। और ये ये जो स्टडी मटेरियल है, hand written notes, short notes, MCQ प्रत्येक चैप्टर के लिए डेली टेस्ट लेंगे, प्रैक्टिस सेट भी आपको प्रोवाइड करेंगे, प्रीवियस ईयर के पेपर्स विद सॉल्यूशन भी देंगे, वीडियो लेक्चर्स भी आपको मिलेंगे और आपके डाउट सेशंस भी बच्चों होंगे, ठीक है। और पूरी तरह से बिल्कुल अच्छी तरह से आपकी प्रिपरेशन करवाई जाएगी भाई। और जिन बच्चों को हमारा जो कोर्स लेना है, हमारे साथ प्रिपरेशन करनी है, तो वो बच्चे भाई डिस्क्रिप्शन में हमने Telegram Channel का लिंक दे रखा है, Telegram Channel ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और एडमिन्स को मैसेज कर देना, वो सारी डिटेल्स आपको दे देंगे। और बच्चों वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। आप लोगों ने वीडियो को लास्ट तक देखा है, आप लोगों का धन्यवाद भाई। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना और बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लेना ताकि आपको हमारी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे बच्चों, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही भाई, अब मिलेंगे शाम को आठ बजे प्रैक्टिस सेट में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।